दोस्तों, yes bank की बात करें, स्टॉक में आज भी काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है। एक तरफ तो बाजार में हमने पॉजिटिव क्लोजिंग देखी है, उसके बावजूद भी yes bank का स्टॉक काफ़ी ज़्यादा गिरा। अब इस गिरावट के पीछे है चार बड़ी वजह, जिनको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या इस गिरावट का फायदा उठा के इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर स्टॉक में और गिरावट होने वाली है। वैसे yes bank की बात करें तो इसने दो बड़े अचीवमेंट किए थे जब इसको एक बड़ा फंड मिला एडवेंट और कार्लाइल की तरफ से, लेकिन साथ में इनको एक बड़ी जो जीत मिली वो थी जब इन्होंने अपने पूरे के पूरे बैड लोन को ट्रांसफ़र कर दिया जेसी फ्लावर्स को। उस समय पॉजिटिव माहौल बना, स्टॉक 24.75 तक चला गया। लेकिन आप देख सकते हो ऊपर के लेवल से काफ़ी बड़ी गिरावट हो चुकी है, स्टॉक काफ़ी नीचे आ गया। अब लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए, क्या वाकई में और गिरावट होने वाली है या फिर यहाँ से शानदार बाउंस बैक आएगा, क्या स्टॉक फिर से 20 को क्रॉस कर पाएगा। बहुत सारे सवाल है जिनके जवाब जानने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। yes bank की बात करें, स्टॉक की शुरुआत तो फ्लैट हुई, यानी 17.50 की क्लोजिंग थी फ्राइडे को, वहीं पर शुरुआत हुई और आप देख सकते हो कि 17.90 भी बना, यानी कुछ समय के लिए ही हमने ऊपर की अपसाइड मूवमेंट देखा और उसके बाद में 17 का लो बना और क्लोजिंग 17.05 पर रही, 2.57% की गिरावट के साथ में, यानी गिरावट नीचे की तरफ ही है। दूसरी तरफ अगर हम बाजार की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी 17,648 के स्तर पे 0.25% की तेजी के साथ में क्लोजिंग दी है, यानी पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन की भारी गिरावट के बाद आज बाजार में हमें गिरावट थमते हुए दिखाई दी और क्लोजिंग पॉजिटिव हुई है। निफ्टी बैंक की बात करें तो यहाँ पे 40,387 के स्तर पे 0.10% की तेजी थी। निफ्टी पीएसयू बैंक जो लगातार गिरा था पिछले कई ट्रेडिंग सेशन से, वहाँ पर भी आज पॉजिटिव क्लोजिंग हुई है 3,842 के स्तर पे 0.55% की तेजी के साथ में। निफ्टी प्राइवेट बैंक की बात करें तो 20,645 के स्तर पे 0.08% की मामूली सी तेजी थी। तो निफ्टी प्राइवेट बैंक में आज तेजी बढ़ी नहीं थी, लेकिन सरकारी बैंक कुछ रिकवर हुए भारी गिरावट के बाद और लगातार गिरे भी थे। वॉल्यूम देखे तो yes bank आज, आज भी ज़बरदस्त है। पिछले एक महीने पहले इसका 24 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। वन वीक पहले 28 करोड़ का वॉल्यूम था, 7 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी और फ्राइडे को 21 करोड़ का वॉल्यूम था, 6 करोड़ की डिलीवरी उठाई गई थी। लेकिन आज फिर से 24 करोड़ का वॉल्यूम, वॉल्यूम में ज़बरदस्त बढ़ोतरी है। पूरे बाजार में वॉल्यूम के मामले में आज भी yes bank नंबर वन बना है। अब यहाँ पे ये जो गिरावट हो रही है इसके पीछे है चार बड़े रीजन। एक तो है 81 बॉन्ड्स का मामला, और इस मामले ने सबसे ज़्यादा निगेटिव वातावरण बनाया। जब से 81 बॉन्ड्स का मामला है, yes bank का स्टॉक काफ़ी ज़्यादा एक तरह से देखें तो गिरावट के चपेट में आ चुका है। अब देख सकते हो कि ये जो 81 बॉन्ड्स है ये पुराना मामला है, यानी राणा कपूर ने ये बॉन्ड्स जारी किए थे, ये 2016-17 का मामला, आज का मामला नहीं है। लेकिन आप देख सकते हो जब 2020 में आरबीआई ने फिर से इसको खड़ा करने की शुरुआत की और yes bank की जो कमान थी एसबीआई के हाथ में सौंपी, तब एटी वन बॉन्ड्स की रकम को यहाँ पे राइट ऑफ किया, यानी उनको खारिज कर दिया, रकम देने से मना किया। लेकिन अब जब मुंबई हाईकोर्ट का फैसला आया उसको फिर से एक्टिवेट कर दिया, यानी जो एटी वन बॉन्ड्स है उसकी रकम उनके इन्वेस्टर को देनी होगी। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जो ये रीज़न बना उसके बाद में पूरा मामला फिर से बिगड़ता हुआ दिखाई दिया। तो एटी वन बॉन्ड की बात करें तो यहाँ पे तो रकम वापस मिलने की कोई संभावना नहीं, क्योंकि उसमें ऑलरेडी लिखा हुआ है कि अगर बैंक को प्रॉब्लम होगी तो पैसा नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है कि बैंक ने इसको धोखे की तरह बेचा है, लोगों को इसमें मिसगाइड किया, उनको कहा कि ये एक सुपर फिक्स एफ डी है, ऐसा करके बेचा और इसीलिए सेबी ने भी जांच में पाया कि बॉन्ड्स को गलत तरीके से बेचा और इसीलिए यहाँ पे वापस ये eight thousand four hundred fifteen crore की रकम चुकाने की यहाँ पे समय सीमा दी गई है छः सप्ताह की बॉम्बे हाईकोर्ट की तरफ से। और अब ये मामला जाएगा सुप्रीम कोर्ट में। वैसे मैनेजमेंट ने कहा है yes bank के कि इस फैसले से हमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, बैंक की सेहत इस समय अच्छी है, लेकिन अब आज सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे और सुप्रीम कोर्ट में जीत होगी, ये भी कहना है yes bank का। तो आप देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन ये एक निगेटिव रीजन है जिसने माहौल बहुत ज़्यादा बिगाड़ा है yes bank के स्टॉक की। दूसरी एक और वजह रही इसका रिजल्ट। आप देख सकते हो कि रिवेन्यू तो इस बार अच्छा खासा बढ़ा है। दिसंबर 2021 में जहाँ पे five thousand six hundred sixty four crore के आसपास रिवेन्यू था, वो इस बार seven thousand sixty four crore तक पहुँच गया और लगातार हर क्वार्टर में हमें रिवेन्यू बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। बिजनेस तो yes bank का बढ़ रहा है, लेकिन प्रॉफिट में भारी गिरावट हो गई। दिसंबर 2021 में जहाँ पे 266 करोड़ का प्रॉफिट था, मार्च में ये बढ़ के 372 करोड़ तक पहुंच गया। लेकिन उसके बाद में लगातार पिछले तीन क्वार्टर से लगातार गिर रहा है। जून क्वार्टर में 314 करोड़ के आसपास था, जो सितंबर में गिर के 160 करोड़ के आसपास आ गया। इस बार मात्र 55.07 करोड़ का ही प्रॉफिट रह गया। इस बार अंदाजा था कि प्रॉफिट बढ़ेगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि इस बार बैंक ने काफ़ी बड़ा प्रोविजन रख लिया और इसके पीछे वजह थी कि जो जैसे फ्लावर्स को ट्रांसफ़र किया गया बैड लोन, ये अंत में हुआ है और इसकी वजह से पहले अपनी सेफ्टी के लिए इन्होंने प्रोविजन रख लिया और इस वजह से ये रिजल्ट इस बार काफ़ी कमज़ोर होता हुआ दिखाई दिया। लेकिन इसका फ़ायदा मिलेगा क्वार्टर फोर में और ये भी एक दूसरा रीज़न है जिसकी वजह से यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है। एक और रीज़न है, यहाँ पे देख सकते हो कि निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड और yes bank के बीच में जो निवेश हुआ था उसमें देख सकते हो कि सेबी को काफ़ी ज़्यादा डाउट लग रहा है कि ये पूरा का पूरा घोटाला हुआ है और इसमें बहुत ज़्यादा एक तरह से देखें तो फ़ायदा उठाया गया है। निप्पॉन इंडिया ने भी जो निवेश किया है और yes bank के अंदर और yes bank की तरफ से इसका बहुत सारा गैर फ़ायदा उठाया गया। तो ये जो पूरी जांच के दायरे में आ गई और इसने भी पूरा मामला बिगड़ा है और ये समझ सकते हो कि ये तीसरा रीजन बना जिसकी वजह से yes bank में लगातार गिरावट हुई है। एक चौथा बड़ा रीजन और है, वो है एफआई की भयंकर बिकवाली। आप देख सकते हो कि 27 जनवरी को एफआई ने बाजार में 5976 करोड़ की बहुत भारी बिकवाली की है, यानी लगभग 6000 करोड़ के आसपास की बिकवाली हुई है यह एफआई की। और आप देख ही सकते हो कि ये जो हैवी बिकवाली हुई है तो इसका असर तो yes bank के स्टॉक में पड़ेगा ही, क्योंकि yes bank में भारी निवेश है एफआई का। आप देखें तो एफआई ने लगातार होल्डिंग बढ़ाई है अपनी मार्च 2020 में जहाँ पे 10.97 परसेंट की होल्डिंग थी, जो जून में बढ़ के 11.37 परसेंट के आसपास आ गई। सितंबर में एफआई की होल्डिंग 12.15 परसेंट के आसपास थी, जो दिसंबर में 23.24 परसेंट तक चली गई। और अब दिसंबर से ही अगर देखें तो एफआई बाजार में बिकवाली शुरू कर चुके और ऐसे में एफआई की तरफ से यहाँ पे जो भी अपना प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है, क्योंकि उन्होंने पहले काफ़ी निचले लेवल से खरीदारी की हुई है, तो ऐसे में एफआई का जो बिकवाली का जोर है वो भी yes bank के स्टॉक के प्राइस को नीचे ला रहा है। तो ये जो बड़े चार रीजन है जिसकी वजह से yes bank की शेयर में प्राइस जो है हमें नीचे आती हुई दिखाई दे रही है, लेकिन जल्दी यहाँ पे फिर से एक पॉजिटिव माहौल बनता हुआ दिखाई देगा। डिप में खरीदारी करना चाहिए क्योंकि yes bank की सेहत में तो काफ़ी ज़्यादा सुधार हो चुका है, yes bank मजबूत हुई है। जल्दी यहाँ पे फिर से तेजी का दौर शुरू होगा। जैसे ही यहाँ पे एफआई की बिकवाली थोड़ी सी कम पड़ेगी वैसे फिर से yes bank का स्टॉक शानदार बाउंस बैक देगा। तो डरने की बात नहीं है, बल्कि इस समय डिप में खरीदारी करना चाहिए अगर आप ऊपर प्रॉफिट बुक कर चुके, क्योंकि मैंने आपको प्रॉफिट बुकिंग के लिए बोला था जब इसकी प्राइस 22 के ऊपर गई थी, काफ़ी लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग की है, तो ये इस समय खरीदारी की जा सकती है। अब बजट आने वाला हमारा फाइनेंशियल ईयर 2023 का, इस बजट में लेकर बैंकिंग सेक्टर के लिए क्या संभावना हो सकती है, सरकार की तरफ से क्या अनाउंसमेंट हो सकता है। तो यहाँ पे देख सकते हो एम के ग्लोबल की तरफ से बैंकिंग इंडस्ट्री को क्या बेनिफिट मिल सकता है, तो उन्होंने पॉइंट वाइज बताया कि इस बार अनाउंसमेंट हो सकता है लार्ज इंफ्रा और पावर प्रोजेक्ट के लिए, इसके अलावा डिफेंस प्रोजेक्ट इस बार अनाउंस किए जा सकते हैं, उसके लिए बहुत सारा फंड की जरूरत पड़ेगी। सेकंड जो पॉइंट निकल के आ रहा है वो है increase in bad debt provision and deduction, और इसके अलावा तीसरा जो पॉइंट है increase in F P I F I limit, यानी एफ I की लिमिट को बढ़ाया जा सकता है। और इसके अलावा देखें तो सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी है उसको इस प्रोजेक्ट को और आगे बढ़ाया जा सकता है, बैंकों को और इसमें शामिल किया जा सकता है। इसके अलावा टैक्स रिलीफ हो सकता है इस बार, और मर्जर डी मर्जर के लिए कुछ और अनाउंसमेंट हो सकते हैं। तो ये जो सारी बातें हैं जिसका फ़ायदा बैंकिंग सेक्टर को मिलता हुआ दिखाई दे सकता है। यहाँ पे केयर रेटिंग की तरफ से कहा गया है कि इस बार एमएसएमईज के लिए काफ़ी ज़्यादा अनाउंसमेंट हो सकते हैं, आप देख सकते हो उनके लिए कुछ स्कीम्स निकाली जा सकती है। तो एक लोन की जो फैसिलिटीज़ है कुछ आसान की जाएगी जिसकी वजह से बैंकों का कारोबार बढ़ता हुआ दिखाई देगा। कुल मिला के बैंकिंग सेक्टर के लिए इस समय पॉजिटिव संभावना बनती हुई दिखाई दे रही है। अब आज ये जो गिरावट है उसके पीछे वजह है बड़े फंड हाउस की बड़ी बिकवाली, लेकिन इसके बीच में भी कुछ प्रॉफिट बुकिंग के अलावा कुछ खरीदारी भी हुई है। आप देख सकते हो सुबह नौ बजकर सोलह मिनट पर बाजार खुलते ही 17.35 की प्राइस से twenty five lakh ninety seven thousand शेयरों की बिकवाली हुई, लेकिन उसके बाद नौ बजकर सत्रह मिनट पर 17.40 की प्राइस से fifteen lakh fifty seven thousand शेयरों की खरीदारी हुई। फिर उसी समय नौ बजकर सत्रह मिनट पर 17.45 की प्राइस से twenty one lakh thirty two thousand शेयरों की एक और खरीदारी हुई। उसके बाद नौ बजकर उनतीस मिनट पर 17.80 की प्राइस से सिक्सटीन लाख नाइन्टी वन थाउजेंड शेयरों की एक और खरीदारी हुई, लेकिन उसके बाद देख सकते हो एक बजकर पंद्रह मिनट पर सेवनटीन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से twenty eight lakh sixty five thousand शेयरों की बिकवाली हुई। तो उसके बाद दो बजकर सैंतीस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस से थर्टी लाख शेयरों की बिकवाली हुई। फिर दो बजकर तैंतालीस मिनट पर यहाँ पे देख सकते हो सेवनटीन पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस से करीब twelve lakh sixty four thousand शेयरों की एक और बिकवाली हुई। फिर दो बजकर सैंतालीस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट वन फाइव की प्राइस से twelve lakh twenty nine thousand शेयरों की एक और बिकवाली हुई। फिर तीन बजे सेवनटीन पॉइंट वन जीरो की प्राइस से twenty three lakh thirty seven thousand शेयरों की बिकवाली हुई। तो फिर बाजार क्लोज होते तीन बजकर दस मिनट पर सेवनटीन पॉइंट वन फाइव की प्राइस से twenty six lakh twenty one thousand शेयरों की एक खरीदारी हुई। तो लगातार काफ़ी बड़ी बिकवाली हुई और कुछ प्रॉफिट बुकिंग के अलावा यहाँ पे देखें तो कुछ खरीदारी भी हुई है। तो ये समझ सकते हो कि यहाँ पे बड़े फंड हाउस ने आज कुछ अपनी प्रॉफिट बुकिंग की है और इस वजह से गिरावट हुई है, लेकिन जल्दी फिर से इसमें बाउंस बैक की संभावना बनेगी। जिसका नजरिया लॉन्ग टर्म का है उसको डरने की कोई बात नहीं है। yes bank आने वाले उसमें डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा रिटर्न देगा और जल्द ये थ्री डिजिट में जाता हुआ दिखाई देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.